नमस्कार आप देख रहे हैं हैं गितान्ष टीवी प्रसुत है समाचार कांडी प्रखंट से समवादाता विवेक चौबे की रिपोर्ट प्रखंट शेतर के सेकडो ग्राम इन किसानों ने कांडी बजार को अतिकरमण मुक्त करने को लेकर अंचल कारयाले का घिराफ किया घिराफ करते हुए किसानों ने बताए कि हम सब अपने जमीनों से महनत कर साग सबजी फलवा अनाज उप जाते हैं उसके बाद बेशने के लिए अपने निकट के बजार में जाते हैं जबकि कांडी वासियों के द्वारा उक्त बजार के खाली जमीन पर कबजे का अधिकार इस्थाई रूप से करकर रखा गया है इसलिए हम लोगों को उप जाया गया सबजी फलादी बेशने को जगा नहीं मिल पाती इसी को लेकर कि अवयत कबजे धारियों के द्वारा किसानों के साथ गाली का लोचवा अभधर विवार करते हैं साथे सबजी वगेरा को फैंक देते हैं उक्त समस्या को लेकर आज सभी किसानों ने मिलकर उपायुक्त गडवा, अंचल पतादिकारी, कांडी वा थाना परभारी कांडी को आवेदन देते हुए मांग की है कि हम लोगों को भी सरकारी जगह पर उप जाया गी सबची वगेरा बेशने को दी जाया संग्यान में लेते हुए अतिक्रमन मुक्त करने को लेकर थाना परभारी विजेश सिंग ने विनायक सिंग मोहमत शौकत खान वा दलपल के साथ कांडी बाजार पहुँचकर अतिक्रमन को हटाया थाना परभारी ने किसानों को समझाते हो ही कहा कि आप सभी को बाजार शेत्र में कोई असुधा नहीं होगी जल्दी कांडी बाजार को अतिक्रमन मुक्त करा दिया जाएगा यह बात सुनकर किसानों की हिर्देख खुशी से भर गए मौके पर संजे महता, अमित खुशवाह, दिनेश महता, गीता देवी, पारवती देवी, लक्षमन महता, सहीत काफी संख्या में किसान वाक्रामिन उपस्ती थे धन्यवाद मौके यह बात सूफब ऑन झाल झाल